सातियो नमस्कार मैं हूँ एड़ोकट सोक्षोदरी सातियो आज अपन बात करेंगे कुछ आप लोगों के कमेंट थे मैं वीडियो के मादम से हम कमेंटों के आंस्वर देनी कोशिश करूँगा तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और सेर कने चाहर चैनल सब्सक्राइब क कि जूट इन राजस्तानी दलालों के पास है क्या दोस्तों फिलाल कत्री विज़ा एकदम फरी है और कत्र में 95% ठेकेदार लोग हैं और यहां पर 20,000 से कम बचता है इसका मतलब आप कत्र में काम कर चुके हो या फिलाल कर रहे हो और लोगों को ये बोल लो बाइक पहली त सबसे कम चिटिंग राजस्तानी अजेंड करते हैं मेरे से लिखवा के ले लेना समझ गए बात को ये आप साइद या तो राजस्तान के होंगे नहीं या मुझे नहीं बता आपने एक कमेंड क्यों किया राजस्तान में सिरफ गलब का काम होता है मेरे भाई और गलब में लेक्सेकेदारी करते होंगे कमपणिया नहीं यह दो 10,000 कमपणिया हैं कतर में समझ गए बात को अगर कोई नोलेज पूरा नहीं हो तो भाई ऐसे अकमिट मत किया करो समझ गए बात को अब ठीक आप लोगों को बता दो लेकिन मुझे क्यों यार बेकू बनाने कोशिस कर रहे हूं तो इन चीजों में कुछ नहीं रखा और कतर में मैं बता दूं 20,000 तो नीचे नीचे वाली पगार है क्योंकि 1200 रुपए तो कम से कम मिलता है पत्चीज 20,000 से लेकिं लोग बहुत अच्छा पैसा कमाते हैं जैसे दुबै में दुबै की कतर की शेम है ना दुबए में जब दीज अरसे लेकिंके लोग 10 लाग रुपए तक कमा सकते हैं तो क्या कतर में नहीं कमा सकते हैं सेम कतर की कंडिशन भी तो सेम है कतर कौन सा कम है भई ठीक है दुबई में लोग ज्यादा रहते हैं वहाँ पर क्या कम है दुबई में कतर में दसलाग आदमी है इंडिया के पागल नहीं है वो यह विराव ज्यादा शाने हो अपने दिमाग भई अपने पास रखा करो ठीक है परदीव कुमार यादव बोलते हैं सर फरी में जोब के लिए जोब लाइएस जिसमें सेलली से पैसा देना हो बाई फरी में जोब गलब की लगब फरी होती हैं कोई पैसा नहीं लगता, लेकिन बीच में जो कड़ियां होती हैं यहां से शुरुआत होती है, जेंटों की घर तक पहुंच जाता है आपके परोस में जो जेंट हैं कितने जेंट होगा बीच में, वो पैसा किसका लगेगा, आपका, कमपनियां फ्री वीजा देती हैं, ठीक ह पैसा नहीं लगता लेकिन वो बीच में जो कडियां होती है ने 184 लाक्रूपए देख पहुंच जाता है फरीका यह आता है काम लेकिन पैसा देरा अपनी मजबूरी है नहीं दोगे तो आपको ज्यादा प्रिशा नहीं होती है ज्यादा लोक ज्यादा रशलने उते ऊपडिकिंगे होते हैं Brizi मैंने देख्टाय मैंने परस्नल मिला हूँ मैं यहां पे मीजिट में आ जेकर टिकट लेकर और तो लाकि रूपे ज्यादा रहे है दिखिट पता है यहां बेड़ इस्पेस कितने में मिलता है 500 दराम में 500 दराम का 10,000 रुपे तो महिने का बैड रूम नहीं है बैड मिलता है दस हजार वो जोड़ लो पिर 300-400 बंदा मेंनेगा अगर गूमता है तो खा जाता है समझ गए खाना कंपनी में बना के खाता हूँ अलग बात है पिर ट्रेवल करता है कितना मेंगा पड़ जाता है उसको जोब भी नहीं मिलती डायरे कंपनियां जोब नहीं देती उनको बीच स्वाट आप बोलते हैं शिंगापूर में जोब के लिए इंगलीज आने जरूरी है कि इसके विना क्या को जोब मिल सकता है बताई बात को निया नो sights बद कर रोलहा घेप की कंने वहा उनकी नहीं लोर है वह समझ गए बदको बिलकुम का युब शानी बीए मुहमत इकबाल बोलते हैं सेल्ली कम से कम सर 30,000 होना ची विदेश में बिल्कुल आपकी बात फेक्ट है भाई 30,000 होना ची है लेकिन यार इंडिया में जो आदि में 5,000 ही नहीं कमा रहा है उसके लिए 20-25,000 मिल रहे हैं उससे तो चार गुणा पांस गुणा होई उसके लिए बहस है, अगर आप इंडिया में 15,000 कमा रहे हो तो आपको डबल सेल्ली मैं माद आँ डबल सेल्ली अगर मिल रहे है तो बहस्त है मनिश्कान बोलते हैं सर सबसे ज़्यादा सेली कौन सी कंट्री में मिल सकती है दस्पी पास भाई अमरिका में कनेडा में मिल सकती है हिम्मत है तो पहुंच जाओ ठीक हा भाई अंकी दुबे बोलते हैं करें और सर्चिंग करें सब जगाइं और राजस्तान को लेकर नहीं कहाई और और हो साहरी अजेंट है चलता रहते हैं वहाप मोटते हैं पैसा बहुत ज्यादा लेता है मैं तो 500 रुपे लेता हूं मैं कौन सा ज्यादा लेता हूं मेरी तो फीज 500 रुपे वो भी लोग नहीं देते उनको तो बीजार टिकेट सब कुस फ्री में चेक कर दो 500 रुपे नहीं एजेंड को पतल लगे डेड़ लाग दे रहा है मैरी फीज 500 रुपे है ठीक है बामा सार आठ पना चाहते होगे यह बात गलत बात मेरा आपने जैसे मैंने विकेंट से डाली ठीक है उसमें नमबर डाल दिये आपने बात करी आपकी क्या बात वहीं मुझे नहीं पता मेरे काम है सब्सक्राइब की पेकिंग का जोब है जारवलेश 200 सिल्ली है और इस ओपिस में काम आया है क्या वो जिम्मेदारी आपकी खुद की है दूसरे पर बंदूग रखके गोड़ा मत चला हुआ ठीक है आपकी खुद की जिम्मेदारी है आप जिम्मेदारी लोग है इसकी अगर जाना है तो नहीं जाना है तो कोई बात में ठीक है कुंदन या तो बोलते हैं सर नमसकार तिन साल पहले इंक्म टेक्स फैल बनवाय था लोन ने लेके लिए लोन अभी लिया नहीं ना ही अभी तक रिटन फैल किया भीस जार जुरुमाने भी लग गया क्या में इंडिया से बार जा सकता हूं वही क्या बात करते हो चाहिए इंडिया के तो दस-दस हजार क्रोडं सब्सक्राइब पूशन साँ जरूर बताँगा लेकिन नहीं अबित तक किसी नहीं किया अब मेरे से मतलब उन को कुई कह सकता लेकिन बाहीं नहीं आएगी तो जुरूर बताऊंगा अभी से कि नाइक बोलते हैं सर उमान जाने के लिए कितनी उमर चीए वाई टूंटी वने चीए आपका मेडिकल में ठीक है राजन वर्मा बोलते हैं कितना केजी समान ले जा सकते हैं वह दुवेई में तो 30 किलो समान आप लेके जा सक यह आपके कमेंड थे मैंने आंस्वर देने कोशिज की वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर करने साथ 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 में बेल आइकन का बटन उसको प्रेस कर लीजिए ताकि जैसे ही नई अपडेट डालों आपके बास सबसे पहले नोटिफिक्जन पहुंसता रहे है जैने वंदे मतर